अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। Viewers viewers we are expecting के PUNJAB POLICE की असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की सीट्स, जो पीपीएस ग्यारह की सीट्स हैं, अनाउंस हो जाएंगी अक्टूबर के महीने के अंदर। जी हाँ, अक्टूबर से नवंबर के दरमियान वी आर एक्सपेक्टिंग के PPSC Punjab Public Service Commission इसकी एडवर्टाइजमेंट शाया कर देगा। आपको बताते चलें कि इसकी ऐड के अंदर हमें पहले अपकमिंग जॉब्स के सेक्शन में बताया गया था कि हज़ार से ज़ायद सीट्स अनाउंस होंगी। जी हाँ, तो इन सीट्स का ज़रूर आपने अप्लाई करना है। आज हम इससे मुतल्लिक आपको मुकम्मल डिटेल्स प्रोवाइड करेंगे। ख़ुसूसन हम आज हम फोकस करेंगे Test Pattern पर, क्योंकि वो ही मरहला है जहाँ पे आपका मेरिट बनेगा। तो आज हम उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करेंगे और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को आगाज़ में डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले हम इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को डिस्कस करेंगे। तो asi बनने के लिए PUNJAB POLICE में आपकी minimum education bachelors with second division होनी चाहिए। बैचलर्स में कोई स्पेसिफिकेशन नहीं है, इसका मतलब है आपने बीए किया हो या किसी और डिसिप्लिन के अंदर आपने अपना मेजर किया है यूनिवर्सिटी से, तो आप सेकंड डिवीज़न के साथ अपनी उस बैचलर्स की डिग्री के बेसिस पर क्वालिफिकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की सीट में, जो PUNJAB POLICE इंशाल्लाह अक्टूबर से नवंबर के दरमियान अनाउंस कर देगी। और अगर आप ऑलरेडी पुलिस में सर्व कर रहे हैं एज अ कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल, तो आपकी तीन साल सर्विस होनी चाहिए और ये सर्विस आपकी क्लीन होनी चाहिए। Only then can you apply. फिर आप अप्लाई कर सकते हैं जब नौकरियां आएंगी asi की, आप भी अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ as per the latest details that we have, इक्कीस से पैंतीस साल आपकी उम्र होनी चाहिए और लड़कियां और लड़के दोनों इस सीट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ आपको बताते चलें, अगर आपने PUNJAB POLICE में असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर बनना है तो notes are available. Updated syllabus के हिसाब से नोट्स हमने तैयार किए हैं, all in one notes for civilians और साथ ही साथ सर्विंग पुलिस वालों के लिए अवेलेबल है हमारे पास। इसको हमने अवेलेबल किया है आप लोगों के लिए टू मेक श्योर कि आपकी तैयारी मुकम्मल हो सीट्स आने से पहले, टू मेक श्योर कि आपके पास ऑल इन वन डेटा हो। आज जितना भी सिलेबस डिस्कस किया जाएगा इस वीडियो के अंदर, जीके से लेकर इंग्लिश से लेकर एसएस से लेकर आईटी से लेकर लॉ एंड पुलिसिंग तक अपडेटेड सिलेबस, सारा कुछ जो इस वीडियो में डिस्कस किया जाएगा आपके लिए हमने अवेलेबल किया है। ये सारा कुछ हमने आपके लिए अवेलेबल किया है in the simple price of five hundred rupees. हमने पाँच सौ रुपये में आपके लिए ये सारा कुछ अवेलेबल किया है। तो आइए अब सिलेबस की तरफ फोकस करते हैं। सबसे पहले हम सिविलियंस का सिलेबस डिस्कस करेंगे। तो आपका अपडेटेड सिलेबस के हिसाब से 40% सेक्शन जनरल नॉलेज का होगा, जिसके अंदर Islamic studies, Pakistan studies, fundamental rights, current affairs, ये सारा कुछ डिस्कस किया जाएगा। तो ये आपका जीके का पोर्शन होगा 40% आपके पेपर का। नेक्स्ट आपका पोर्शन 40% इंग्लिश का होगा। इसके अंदर बेसिक इंग्लिश होगी, ग्रामर होगी, एसेस भी हो सकते हैं आपके, इसी के साथ साथ टेंसेस होंगे आपके, synonyms, antonyms, so on and so forth. बाकी बचा हुआ आपका 20% सेक्शन आईटी और लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन का होगा। इसके अंदर आईटी से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे आपके, कंप्यूटर साइंस के बेसिक क्वेश्चंस होंगे और साथ ही साथ आपकी माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल उससे रिलेटेड भी आपके सॉफ्टवेयर मुतल्लिक सवाल भी इसी के अंदर होंगे।
साथ हम अगला सिलेबस डिस्कस करेंगे ऑलरेडी सर्विंग पुलिस वाले जो पुलिस की असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की सीट के लिए अप्लाई करते हैं, कांस्टेबल्स एंड हेड कांस्टेबल्स, उनके पेपर का पैटर्न कुछ ये होगा। उनके 100% में से 30% सेक्शन जनरल नॉलेज का होगा, इसमें 10 मार्क्स जीके के होंगे, 10 मार्क्स कंप्यूटर साइंस के सवालों से मुतल्लिक होंगे और 10 मार्क्स इंग्लिश के एसे के होंगे। आपने अगर एसे की तैयारी करनी है, सीएस जो कंप्यूटर साइंस है उसकी तैयारी करनी है और अपने जीके को एकदम पक्का करना है, तो हमारे पास पूरे नोट्स पड़े हैं, सॉल्व्ड एसेस पड़े हैं, आप हमें कांटेक्ट करके हमसे वो सारी डिटेल्स ले सकते हैं। हाँ, 30% सेक्शन में से 3 डिवाइड किया हुआ है, एक सेक्शन एसे का, एक सेक्शन कंप्यूटर साइंस का और एक सेक्शन जीके का। इसी के साथ your next section will be law and policing. Law and policing का आपका 50% सेक्शन होगा, लीगल स्टडीज के इसके अंदर सेक्शन होगा, इसके अंदर आपके पास पुलिस प्रैक्टिकल वर्क्स का एक सेक्शन होगा, आपके पास पुलिस रूल्स 1934 और पुलिस ऑर्डर 2002 से मुतल्लिक आपका सिलेबस होगा। इसके अंदर आपके पास human rights and criminal justice system से भी मुतल्लिक आपके पाकिस्तान के इसके अंदर सवाल होंगे। लॉ एंड पुलिसिंग का सेक्शन लेटेस्ट ऐड किया गया है सिलेबस के अंदर टू मेक श्योर कि जो पुलिस वाले अप्लाई कर रहे हैं उनको उनके ही क्वालिफिकेशन के हिसाब से जज किया जाए। तो जनाब हमारे पास सारे के सारे फॉर एग्जांपल लीगल स्टडीज़ के अंदर पीनल कोड से लेकर उसके बाद पाकिस्तान ने कॉन्स्टिट्यूशन के सवालों से लेकर हमारे पास सारी डिटेल्स मुकम्मल लिंक्स के साथ, डाउनलोड्स के साथ, पीडीएफ्स के साथ मौजूद है। आप हमसे ये सारी चीज़ें एक्सेस कर सकते हैं। नोट्स के लिए हमारा नंबर नीचे रन हो रहा है, उसे आप हमें कांटेक्ट करके हमसे तैयारी कर सकते हैं। पुलिस प्रैक्टिकल वर्क पीएचपी आपके पास रूल्स हो गए, पाक-, पुलिस रूल 1934 हो गए, पुलिस ऑर्डर 2002, साथ ही साथ ह्यूमन राइट्स को भी डिस्कस किया जाएगा and lastly criminal justice system of Pakistan, जो आपके पास मुकम्मल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, इसको भी डिस्कस किया जाएगा। आपसे सवाल किया जाएगा। आपका majority of the section law and policing का होगा। सिविलियंस के लिए लॉ एंड पुलिसिंग नहीं है, सिर्फ और सिर्फ उनके लिए है जो कांस्टेबल्स और हेड कांस्टेबल्स अप्लाई करते हैं असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की सीट के लिए। इसके बाद आपका बाकिया पोर्शन साइकोलॉजिकल टेस्ट का होगा और साथ ही साथ इंटरव्यू का होगा, तो उसके 20 मार्क्स होंगे। इस तरह कुल मिला के आपका जो पुलिस में ऑलरेडी सर्व कर रहे हैं आपका मेरिट इस बेस पे बनेगा। इससे पहले हमने सिविलियंस का सिलेबस डिस्कस किया था, आपका सिलेबस रिसेंटली अपडेट हुआ है, तो ये आपका सिलेबस था। इसी के साथ आपको आगाह करते चलें कि क्योंकि ये बीपीएस 11 की सीट है तो आपके पास इसकी ट्रेनिंग के दौरान 40,000 के करीब करीब सैलरी होती है और भर्ती होते साथ जब आपकी सर्विस का आगाज़ प्रॉपर्ली हो जाता है, आप थानों में चले जाते हैं, तो आपकी सैलरी बढ़कर 50,000 के करीब करीब या उससे भी ज़्यादा अलाउंसेज वगैरह को मिला के बन जाती है। तो it is a great opportunity, we recommend our students के आप इस अपॉर्चुनिटी को ना जाने दें and make sure that you apply for this seat to get a really good and reputable respectable job, वो भी अपने बैचलर्स की बेसिस पर आप जवानी में ही एक ऑफिसर बन जाते हैं PUNJAB POLICE में।
इसी के साथ to sum it all up.
We have notes available. फिर से आपको बताता चलूँ, all in one notes for Punjab Police assistant sub inspector की सीट आर अवेलेबल। सिविलियंस के लिए और सर्विंग पुलिस ऑलरेडी पर्सनल के लिए हमारे पास नोट्स अवेलेबल हैं। आप लोग हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, नंबर हमारा स्क्रीन के नीचे रन हो रहा है, उस पर कांटेक्ट करने के बाद आप हमसे नोट्स खरीद सकते हैं asi की सीट के लिए। इसी के साथ आपका बहुत शुक्रिया हमारा वीडियो देखने का। अगर आपके कोई भी सवाल है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर आप आके उस नंबर पर हमें पूछ सकते हैं जो नंबर स्क्रीन के नीचे रन हो रहा है। हम पूरी कोशिश करेंगे आपके सवालों का जवाब देने की। बहुत शुक्रिया हमारा वीडियो यहाँ तक देखने का, हमारे साथ बने रहने का। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे और जिस दिन तारीख आएगी इसकी ऐड शाया हो जाएगी, हम आपको वीडियो के थ्रू बता देंगे। बहुत शुक्रिया वीडियो देखने का। अल्लाह ताला आप सब लोगों को, को कामयाब करे। अल्लाह हाफिज़।